यह है किर्लोस्कर एक एच पी मोटर और इसका आर पी एम है सत्ताईस सौ। इसकी रिवाइंडिंग हम इस वीडियो में दिखाएंगे, इसका पूरा डाटा रिवाइंडिंग का। इसका डायमेंशन हम बता देते हैं। इसका जो पूरी गोलाई है मोटर की वो चार इंच है करीब, और ये देखिए चार इंच है इसकी पूरी गोलाई। अब हम इसकी कोर की लेंथ बता देते हैं। कोर की लेंथ है इसकी दो इंच, दो नहीं है इसकी दो ढाई इंच करीब है, ढाई इंच इसकी कोर लेंथ है। और जो बोर का लेंथ है इसके वो है दो इंची, दो इंच है बोर लेंथ इसका। और हम इसका डाटा बताएंगे जिस डाटे से हम ये मोटर बना रहे हैं। और इसकी जो सबसे छोटी कॉइल है रनिंग की, उसकी लेंथ होगी टेन पॉइंट टू इंच। हम इस तरीके से इसे वाइंड कर लेते हैं। तो लेकिन हम इसमें पूरी वाइंडिंग नहीं दिखाएंगे, सिर्फ इसका डाटा ही बताएंगे आपको। तो चलिए हम आपको इसकी डिटेल के साथ वाइंडिंग का डाटा बताते हैं। ये जो मोटर थी आपकी, ये किर्लोस्कर कंपनी की मोटर है और इसका जो पूरा है one point zero two H P या पॉइंट सेवन किलोवाट। और इसके कोर की लेंथ हमने बताया था जो है टू पॉइंट ढाई इंच, फाइव ढाई इंच है। और इसके बाद इसमें हमने चेक किया इसका बोर बोर लेंथ जो कि है दो इंच, बोर लेंथ दो इंच है। इसके बाद हमने चेक किया है इसका टोटल मोटर की जो है गोलाई, टोटल मोटर की गोलाई, टोटल मोटर की गोलाई है चार इंच। और उसके बाद इसके जो आर पी एम होंगे वो हैं सत्ताईस सौ, सत्ताईस सौ आर पी एम है राउंड पर मिनट। एक मिनट में सत्ताईस सौ चक्कर लेगी ये। और इसमें एम्पियर लेगी ये फोर पॉइंट फाइव एम्पियर होंगे इसके, फोर पॉइंट फाइव। और इससे वोल्टेज चाहिए दो सौ तीस, दो सौ तीस वोल्ट पे ये चलेगी। इसके लिए capacitor चाहिए होगा हमें पंद्रह यू एफ चार सौ चालीस वोल्ट। चलिए अब इसका डाटा जो है वाइंडिंग डाटा वो देख लेते हैं। इसका रिवाइंडिंग डाटा जो होगा वो हम बताते हैं। इसमें Starting पहले बता देते हैं। Starting का जो डाटा होगा वो कुछ इस तरीके से है कि वायर नंबर जो है इसका स्टैंडर्ड वायर गेज पच्चीस नंबर, पच्चीस नंबर स्टैंडर्ड वायर गेज पड़ेगा। और इसकी पीछे होंगी आठ दस बारह, आठ दस बारह पे जो टर्न पड़ेंगी, टर्न्स हैं इसकी आठ पर चालीस, दस पर सौ और बारह पर एक सौ दस। उसके बाद अब ये हम इसकी मेन वाइंडिंग Running का डाटा जो है पड़ेगा बाईस नंबर, एस डब्ल्यू जी जो होगा इसका बाईस नंबर। इसकी पीछे होंगी हमारी छः आठ दस और बारह, चार का सेट बनेगा। उसमें टर्न्स पड़ेंगी पैंतीस, पचपन, साठ, साठ और इसकी सबसे छोटी कॉइल लेंथ जो होगी दस पॉइंट दो इंच, जो छः पिच की है। अब Starting में जो वज़न आएगा दोनों कॉइलों का वो तीन सौ पचास ग्राम, तीन सौ पचास ग्राम तार लगेगी पच्चीस नंबर। और Running बाईस नंबर का वेट आएगा पाँच सौ पचास ग्राम। ये इसका।